हलो दोस्तो दोस्तो इस वीडियो में हम infrastructure सेक्टर को technical analysis करने वाले हैं तो हम आचुके दोस्तो हमारे angel one के web patch के उपर और ये वीडियो हमारे education के purpose से और हमारे knowledge के purpose से होने वाला है angel one के web patch पे आने के साथ ही दोस्तो आपको sector analysis करना अब यहां पर बहुत ही आसान हो चुका है किस टाइप से अभी आप देखें angel one के web patch पे यहां पर ऊपर के साइट में आपको बहुत सारे option देखने को मिल जाएंगी तो यह जो दोस्तो होम का option है इस पे हम बढ़िया तरीके से क्लिक करेंगे इस पे हम दोस्तो जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक page open होगा इस page पर आप देख सकते हैं यहां पर derivative trend क करके option आ रहा है तो आपको जो भी सेक्टर करना है आप यहां से बढ़िया तरीके से उसका performance देख सकते हैं दिन उसके पर click कर सकते हैं अब हमें दोस्तों यहां पर infrastructure को दोस्तों क्या करना है analysis करना है तो आप देखिए यह infrastructure sector है इसका आज का ट्रेडिंग session का performance क्या रहा है य ठीके तो आप लोगों के सामने इसमें जितने भी stock list ना सभी की list आ जाएगी आप ठीके यह देखिए stock का नाम यहां price यहां देखने को मिल जाएगा सारी चीज़चे हमें यहां पर देखने को मिल जाएगी दूसरे भी किसी page पर हमें बिल्कुल भी जाने के जरूरत नहीं ह है अब हमें क्या करना है यहां से किसी भी स्टॉक को सिलेक्ट करना है तो हम यहां से बढ़िया तरीके से कर सकते हैं ठीक है तो हमें दोस्तों मान लीजिए हमें इस स्टॉक को एनलाइसस करना है तो हम इस स्टॉक के उपर क्लिक करेंगे इसके उपर जैसे क्लिक क्या तो आप तो थोड़ा network issue के कारण वो search नहीं हो पाया तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं यह search हो चुका है first number पर आच चुका है इस पर जैसे click करेंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तो वो stock जो है हमारी watch list में लग चुका है ठीक है अब यहाँ पर दोस्तो उसका chart open है तो chart पर आप क second number पर देखने को मिल रहा है इस पर हम दोस्तों जैसे click करेंगे तो यहाँ पर यह watch list में लग चुका है अब यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है अब उसके साथ यहां से आप क्या कर सकते हैं tools का उप्योग कर सकते हैं तो यहां से हम एक horizontal line का उप्योग करेंगे तो सबसे पहले यहां पर लगाएंगे ठीक है यहां पर लगा लिया और एक horizontal line का उप्योग करेंगे तो सबसे पहले यहां पर लगाएंगे ठीक है यहां पर तो अब आप देख सकते हैं यह जो range बनी हुए ना दोस्तों stock की है बहुत important है अभी वो एकदम support के पास गुम रहा है ठीक है जहा उपर की साइड में दोस्तों यह rejection level जो 200 800 रुपे के असपास का है अगर यह break होता है तो stock हमें comfort जो उनमें देखने को मिल सकता है ठीक है तो हमने यह analysis कर लिया और analysis दोस्तों खाली education के purpose से किया है ठीक है हम मान लिजी हमें position लेना है चार्ट पर ही तो आप देख सकते हैं buy का और sale का option दिख रहा है buy करना है या sell तो हमें buy करना है चलो buy पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर दोस्तों कितने lot buy करना है तो हमें मान लीजी यहाँ पर दोस्तों मतलब कितनी quantity बाय करना है तो यह 500 quantity आप देख सकते हैं इस price से कितने क्यार यह पता चल रहा है साथ ही में place order पर क्लिक करेंगे order हमारा सम्मीट हो जाएगा और हमारा जो profit और यहाँ पर हमें portfolio पर देखने को मिलेगा बहुत easy दोस्तों angel one के web page को यूज करना उसके साथ यागर आप angel one का mobile application यूज कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए वह श्यांदार feature लेकर आया है angel one न जैसे कि आप left hand side पर देखेगा दोस्तों आपको हमारा जो mobile screen है वो देखने को मिल जाएगा हमने हमारा angel one का जो mobile application उसको open के हैं उसको थोड़ा सा उपर करेंगे तो यहाँ पर हमें एक option देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है दोस्तों इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करें करेंगे एक page open हुआ इस page पर हमें सारी सुविता देखने को मिलने वाली है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं निफ्टी यहाँ पर bank निफ्टी यहाँ पर profit loss यहाँ से देख लिजिए जो भी time frame लगाना वह यहाँ से लगा लिजिए चार्ट पर candle यहाँ से लगा लिज है इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो सार्च बॉक्स आ गया तो यहाँ से हम बढ़िया तरीके से दोस्तों जो स्टॉक हमें web page पर दिख रहा है इसको सार्च कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वह स्टॉक हमें फर्स नंबर पर देखने को मिल रहा है अब इस पर हम दोस्तों जैसे click करेंगे तो आप देख सकते हैं वो stock यहाँ पर दोस्तों आज सुका है उस stock के chart को हम बढ़िया तरीके से यहाँ से analysis कर लेंगे ठीक है फिर chart पर indicator लगाना है तो यहाँ से लगा लेंगे फिर नीछे buy और sell का option दिया अब तक है बाइ करना है यहाँ से हम सब्सक्राइन करें गर्णतिफन दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे हमारा जो और है वा और सब्सक्राइन होगा अबथा Нов को स्क्राइब हो और यहां पर देखने को मिलेगा लिंग का लिंग। इस्टरेट को यूज़ करो पटापट से हमारे वीडियो को लाइक दरो चैनल को सस्क्राइब करो तो थैंक यू दोस्तो